हेलो स्टुडेंट बेलकम बैक स्टुडेंट कल हम पढ़ रहे थे क्लास 11 और 9 के बेसेश पे आपकी बाइलोजी तो इस्टुडेंट क्या है कि इसमें हमने बहुत सारे से टॉपिक से जो कि आपको बताये गए थे कि आपको फाइब क्लासिफिकेशन देने वाले सांटिस्ट कौन है तो इसमें आपको 1969 फाइब क्लासिफिकेशन जोगी आरेस बीटेकर के दवरत दिया गया था तो फाइब क्लासिफिकेशन और आपको इस्टूनेंट यह भी बताया था कि आपको दिमाग में रखना है कि देने वाले सांटिस्ट कौन है ठीक है उसको कि सन में दिया गया था देने वाले कौन बाइघ्यानिक है आपको बताया गया था कि आर्样s बीटेकर ने 1969 में क्या दिया था ये सारी चीड ए स्टून आपको बता दिया गया था कि औरह्त प्टेकर ने किसन में इसको दिया था तो 1969 में ठीक है 1969 में आरेज बी टेकर ने आपको यह बताया गया था कि फाइफ इन देने और साइंटिस्ट कौन है इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए इस्टुडेंट आज जो हम पढ़ेंगे अब इस बाइलोजिकल क्लासिफिकेशन में जो बाइलोजिकल क्लासिफिके साइंटिस्ट से जिन्हों ने अपना जो है कॉंस्टिबीूशन दिया था और किस तरीके से इन्होंने बताया था कि हमारी पूरे वर्ड में यह जो और गेनिज्म हैं वह किस तरीके से हैं इन सारी चीजों के बारे में हम डिसकॉस करेंगे आज तो student सबसे पहले अगर देखा जाए तो एक बैज्यानिक थे Aristotle कौन थे? Aristotle ठीक है Aristotle ने बताया कि हमारे world में कहां पर हमारे world में दो ही kingdom है कितने kingdom है? दो ही kingdom है कितने kingdom है? दो kingdom है ठीक है अब कौन कौन से kingdom है? पहला इनोंने बताया अरिस्टोटल ने पहला बताया एक तो है plant kingdom क्या है? एक तो plant kingdom है ठीक है? और दूसरा क्या है? दूसरा है animal kingdom ठीक है? animal kingdom इस्टोटन अरिस्टोटल ने जिन्हें फादरा बाइलोजी कहा जाता है इनको लेकिन अगर बात करें केवल इतने ही और गेने हमारे world में है means एक plant kingdom दूसरे में divide किया दूसरे में animal kingdom में इसी basis पे इन्होंने क्या किया था? इसको divide किया था और ये जो अरिस्टोटल थे ये एक classification जो दिये थे कि हमारे world में दो ही kingdom है एक plant kingdom जिसको पादब जगत बोलते है और दूसरा animal kingdom जिसको हम जन्त जगत बोलते है तो अरिस्टोटल ने बताया कि हमारे world में ये दो ही प्रकार के जो है और गेनेजम है एक plant kingdom है और दूसरा animal kingdom है लेकिन ये जो अरिस्टोटल ने बताया अरस्टू ने बताया ये जो classification है वो ज्यादा लंबे समय तक नहीं चला ज्यादा लंबे समय तक नहीं चला ठीक है अब क्यों नहीं चला क्योंकि इसके बाद next scientist आ गए दूसरे scientist आ गए उसके बारे में हम बात करेंगे ठीक है दूसरे scientist आ गए वो scientist कौन है भाई वो है कैरोलस linius कौन है कैरोलस linius ठीक है अब यहाँ पर जिसको linear पढ़ा जाता है तो कैलोरस linear ने भी ऐसा बताया जिनको एक दिमाग में यहाँ पर question यह भी रखेंगे कि इनको father of father of taxonomy कह जाता है क्या कह जाता है भई father of taxonomy यह आपके लिए question important है कि father of taxonomy कौन है कैरोलस linear ने कौन है कैरोलस linear है clear ओरी बत अब देखिए यह जो कैरोलस linear थे कैरोलस linear से ने बताया कि हमारे word में हमारे word में जो यह organismo है ठीक है इन्होंने भी इस तरीके से कंडिशन बताया कि दो ही हमारे हमारे वर्ड में दो ही किंगडम है एक प्लांट किंगडम है दूसरा एनिमल किंगडम है लेकिन यह यह निश्यत नहीं कर पा रहे थे केरॉलस लीनियस कि इसमें कुछ ऐसे और्गैनिजम है जो कि फोटो सेंथेटिक है फोटो सेंथेटिक ठीक है यह फोटो सेंथेशिस बोल सकते हैं हम फोटो सेंथेशिस मतलब होता है प्रकासंसले प्रकासंसलेशन मेंस ऐसे और गैनिजम जो लाइट की परजंट में किसमें लाइट की परजं जो प्रकास होता है लाइट की प्रजकिंट में जिए सुनेंगे जो लाइट की प्रजक में अपने भोजन का निर्माड कर सकते हैं क्यानी का मतलब प्रेशन आप फूड घे सराफूड किसका निर्मार कर सकते हैं भोजन का निर्मार कर सकते हैं ठीक है तो इसमें कुछ ऐसे और गैनिजम जो जो लाइट की प्रिजन्ट में अपने फूर का निर्मार कर सकते हैं उनको हम फोटो संथिस बोलते हैं और कुछ इसमें ऐसे और गैनिजम थे कुछ ऐसे जिवधारी थे जो की prokaryotic थे और कुछ ऐसे organism से जो की eukaryotic थे अब देखिए उर prokaryotic organism कौन है अब prokaryotic का मतलब पहले जान लेते हैं prokaryotic organism कौन से होते है ठीक है तो अब यह नहीं पता लगा पा रहे थे keralis lineage की कौन से organism prokaryotic हैं कहने का मतलब single cellulor और कौन से ऐसे organism है जिनके पास Bell Defined Nucleus नहीं है कहने का मतलब Eukaryotic means ऐसे organism जिनके पास Bell Defined Nucleus नहीं होता है तो पर अब इसको जान लेते हैं कि Prokaryotic का मतलब क्या होता है Prokaryotic का मतलब क्या होता है means जो Prakash Translation होता है जो Ecos के Organism होते हैं उसे Relative होता है तो prokaryotic means जिनके पास bell defined nucleus नहीं होते हैं कहने का मतलब no nucleus are present no nucleus are present clear हो रही बात इसको हम इधर कर देते हैं no nucleus are present इसका मतलब क्या होता है कहने का मतलब single cellar होते हैं bell defined nucleus जिनके पास नहीं होता है और अगर eukaryotic जिनके पास bell defined nucleus होता है तो eukaryotic मतलब होता है जिनके पास bell defined nucleus होगा और जिनके पास नहीं होता है वो क्या होते हैं prokaryotic होते हैं clear हो रही बात इसको हमने देखा अब आगे यह डिफाइन नहीं कर पा रहे थे कि जो कैरोलस लीनियस थे इसमें कुछ ऐसे और गयनियस से जो की यूनी सेलुलर थे कौन से था कुछ ऐसे थे जो की यूनी सेलुलर Unicellular नहीं डिफाइन कर पा रहे थे और कुछ ऐसे और्गेनिजम थे जो कि Multicellular Multicellular अब दिखे इसमें कौन से Unicellular है कौन से Multicellular है यह भी और्गेनिजम यह नहीं पता लगा पा रहे थे अभी भी ऐसे और्गेनिजम है कि जिनको हम Plant Kingdom और Animal Kingdom में नहीं डाल सकते हैं तो इसमें हमने दो साइंटिस देखे एक अरिस्टोटल जिनको हम फादर आप जो लोजी यह बालोजी बोलते हैं ठीक है उन्होंने बताया दो Kingdom है Plant Kingdom और Animal Kingdom उसके बाद कैरोलस लीनियस है उन्होंने बताया दो ही Kingdom है लिकिन इसमें भी कुछ इसमें कहने का मतलब कुछ Unicellular थे कुछ Multicellular थे उस प्रोकारियाटिक थे कुछ यूकारियाटिक थे ठीक है किनी के पास वेल डिफाइन नूकुलियस होता है किसी में नहीं होता है तो इसके basis पर यह नहीं डिफाइन कर पा रहे थे कि कौन से ऐसे organism है तो हमारे word में अभी भी ऐसे कुछ organism है जिनका हमको ग्यात नहीं है ठीक है उसके बाद next scientist आगे तीसरे scientist जो आ गए कौन scientist आ गए तीसरे scientist ठीक है तीसरे scientist आ गए वहाँ पर हम बात करेंगे तीसरे scientist है वो Ernest Ernest मायर आ गए कौन आ गए अरनेस्ट मायर ठीक है अब यह Ernest मायर आ गए इन्होंने बताया कि हमारे word में कि जहां पर हमारे word में तीन kingdom है कितने kingdom है भाई तीन kingdom है वो कौन-कौन से kingdom है दो जतो हम जानी चुके हैं पहला है plant kingdom तीक है plant kingdom दूसरा कौन सा है animal kingdom animal kingdom तो student हम यहां तक दो तो kingdom हम जान चुके थे अब उसके बाद हम तीसरा जो यहां पर यह Ernest मायर बता रहे हैं इसमें एक है kingdom protista तीसरा जो है इन्होंने include किया था kingdom protista अब देखे तीन kingdom हो गए तो हमारे word में दो kingdom ना हो करकि तीन kingdom है इसको बताने वाले scientist कौन है Ernest मायर तो पहला जो ने देखा animal kingdom, plant kingdom अब दूसरा हम ने देखा animal kingdom, plant kingdom एक दो हो गए तीसरा आपका है यहां पर kingdom protista, तो हमको पता चल गया कि इन्होंने बताया कौन बताया, Ernest मायर ने कि हमारे word में तीन kingdom classification इन्होंने दिया था, यह भी आपको पता होना चीछित, कि Ernest मायर scientist ने तीन kingdom classification दिया था, plant kingdom और animal kingdom को include करने के साथ साथ एक kingdom इन्होंने और include किया था kingdom protista, अब देखे, protista मतलब होता है, ऐसे और गेनिल जिन जो single cellar होते हैं क्या होते हैं, single cellar, ठीक है, जो single cellar होते हैं, उनको कहा जाता है protista में आने और यार्गेनिल जो होते हैं, उनको इनको में include किया गया, ठीक है, single cell और eukaryotic, यह भी आपको याद रखना है, eukaryotic single cell eukaryotic, यह दिमाग में रखना है, single cell eukaryotic, अब देखे, इसमें single cell eukaryotic, जिनों ने, यहाँ पर एक important वाली बात यह है कि इन्ही को ही 20, darwin of 20 century कहा जाता है, क्या कहा जाता है darwin darwin of 20 century किसको कहा जाता है Ernest Meyer को ठीक है अभी यह जो Ernest Meyer थे यह जो 20 आप संचुरी ने बताया था, वो 188 1866 में इन्होंने अपना जो है kingdom दिया था, और लेकिन इनके बाद भी अभी हमने दो सांटिस्टों के बारे में देखा आइक अरिस्टोटल, दूसरा आपके कैरोलेस लेनिया 133 सांटिस्ट हम पढ़ रहे है अर्नेस्ट मायर, ठीक है अर्नेस्ट मायर ने ही जो है 1866 इसमी में जिनको 20 आप संचुरी कहा जाता है, ठीक है 1866 में, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे और गैनेज में हैं जिनको हमें ग्यात नहीं है जो की इन kingdom में classified नहीं किया जा सकता है पहने का मातलब नेक्स्ट जो साइन्टिस्ट आए चौथा साइन्टिस्ट ठीक है, चौथे नंबर पे जो साइन्टिस्ट है चौथे नंबर पे जो साइन्टिस्ट है अब उसको हम देखते हैं काओन है भाई चौथे नंबर पे जो साइन्टिस्ट है फोर किंग्डम क्लासिफिकेशन दिया था देखो ईंको फोर किंग्डम को पता चल गया है पहला है आपका प्लांटी प्लांट किंग्डम क्लाइर हो रही बात नुंक क्या था एनीमल चिंग कर भी ग्ण लिधिन मरे निमार चिंगडूमब हए आप उसके बाद तीसरा जो तीसरा जो है आपका यह कहारोल स्लीनियस और अरिस्टॉटल ने दिया था धो तक उसके बाद तीसरा जो आपका हाँ कौन सा था इंगडं 2021 प्रोटश्टा किंगडम प्रोटिस्टा जिसको हम जगत प्रोटिस्टा बोलते हैं क्या बोलते हैं जगत प्रोटिस्टा अब देखिए फॉर किंगडम क्लासिफिकेशन देने वाले सांटिस्ट का उन है कॉप लैंड इन्होंने फॉर किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था ठीक है अब फॉर kingdom पे इन्होंने क्या रखा था इसमें रखा था kingdom मोनेरा को किसमें रखा था kingdom मोनेरा जगत मोनेरा kingdom मोनेरा को include कर दिया था इसलिए इनका kingdom कितना बन गया for kingdom classification बन गया clear होरी बात अब ऐसे organism है जो single cell prokaryotic होते हैं इनमें सभी bacteria होते हैं जो single cell जो single cell prokaryotic यह दिमाग रखना आपको single cell prokaryotic clear होरी बात single cell prokaryotic जो होते हैं वो किसमें include करते हैं मोनेरा में मोनेरा मतलब होता है all bacteria जितने भी bacteria होते हैं जितने भी जिवाण होते हैं उस सब को इसमें include किया गया है में इसमें डाला गया है कि लिए रोड़ी बात इस तरीके से student इन्होंने फोर किंगडम classification दिया था तो फोर किंगडम में प्लांट किंगडम एनिमल किंगडम प्रोटिस्टा मोनेरा यह सारी चीजे थी देखिए इनकी भी जो है जो साड़ी बनाये थे इन्होंने इनकी भी साड़ी बहुत लंबे समय तक नहीं चली थी इसके बाद नेक्स्ट साइंटिस्ट आए जिनकी नाम पर ही आपको बताया गया था फाइब किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था कौन दिया था फाइब किंगडम क्लासिफिकेशन दिये थी फाइब किंगडम क्लासिफिकेशन आपको बताया था कि फाइब किंगडम क्लासिफिकेशन और स्टूडेन हमने आपको बताया भी था कि इसको दिमाग भी रखना है अब फाइब क्लासिफिकेशन में कौन कौन से थे पहला था किंग्डम मोनेरा किंग्डम दूसरा है किंग्डम प्रोटिस्टा किंगडम प्रोटिस्टा तीसरा क्या है किंगडम फंजाई किंगडम फंजाई उसके बाद चौथा क्या है किंगडम किंगडम प्रोटिस्टा हो गया किंगडम फंजाई हो गया किंगडम मुनेरा हो गया उसके बाद आपका चौथा है किंगडम एनिमीलिया जन्तु जगत ठीक है उसके बाद आपका पांचवा है पांचवा कौन सा है अभी आपको पता चल जाएगा इनिमल किंगडम यहां पर पांचवा जो है आपका इनिमल हो गया किंगडम किंगडम प्लांटी जो है आपका यह पांचवा जगत है ठीक है तो और इसी फाइब के बेसेशपए ही जो है इन्होंने पूरे बोटनी को बुरे सिकन परको में इंकल्यूट किया गया है कि मुनेरा प्रोटिस्टा पंजाय निमेलिया प्लांटी तो यह नहीं कि जो साड़ी थी बहुत लंबे समय तक चली थी नहीं कि बैसिस पर ही होंकि और साड़ी लोगों की साड़ी आपकी प्लाप हो गई थी बट आपको दिमाग में रखना है कि अपना साड़ी दिया था अपना कॉंस्टिब्योशन दिया था तो यह था थोड़ा बाइलोजिकल क्लासिफिकेशन लेश चैप्टर नमबर वन का क्लास लेवन दिजनों नायंद की बैसिस में तो इस्टोन आपको इतना दिमाग में रखना है जब हम पढ़ेंगे तो न पिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए सबी लोगों को थांक्यू गुडबाइब